हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? happy Rakshabandhan आप सभी को। उम्मीद है आप सभी का दिन अच्छा गया होगा। तो आज मैं अपनी रसोई में कुछ मीठा बना रही थी, तो सोचा क्यों ना आप सभी के साथ शेयर करूं इसकी रेसिपी। तो देखिए, मैंने बनाई है नारियल और मावे की बर्फ़ी, और ये बहुत ही खाने में टेस्टी लगती हैं। ये बहुत ही मुलायम और बहुत ही बढ़िया बनी है। तो उसके लिए देखिए मैंने सारा सामान निकाले। सबसे पहले मैंने लिया एक कटोरी mava, थोड़ी सी ली है मैंने चीनी, थोड़ा सा लिया है मैंने narial का burada, जो रेडीमेड नारियल का चूरा आता है। ये मैंने कटा हुआ पिस्ता और बादाम लिए हैं। ये मैंने लिए चार पांच elachi dana, जो मैंने कूट लिया है अच्छी तरीके से। अब मैं एक हैवी तले की कढ़ाई ले लूँगी। जैसा कि आप जानते हैं कि मैं अपनी हर रेसिपी में हैवी तले की कढ़ाई ही यूज करती हूँ। तो ये मैंने कढ़ाई ले लिया। मैं सबसे पहले इसमें अपना mava चढ़ा लूँगी। इसके बाद इसमें डालूँगी चीनी, ये देखिए। और अब मैं इसमें डाल दूँगी elachi dana। ये देखिए, इलायची के दाने से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, तो इसीलिए इलायची मैं ज़रूर डालती हूँ। अब इसे अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर देंगे जब तक कि हमारी चीनी मेल्ट नहीं हो जाती। जब चीनी अच्छे से मेल्ट हो जाएगी उसके बाद हम उसमें narial ka burada डालेंगे। ये देखिए, चीनी मेरी मेल्ट हो गई है। तो अब मैं एक थाली में निकालने के लिए बर्फ़ी, तो इसमें थोड़ी सी चिकनाई लगा लेती हूँ, जिससे कि हम इसमें बाद में अपना पेस्ट तैयार करके इसमें बर्फ़ियाँ जमाने के लिए पेस्ट डाल देंगे। अब इसमें हम डालेंगे narial ka burada। ये देखिए, जब चीनी अच्छे से पक जाएगी narial ka burada, तब उसमें डालना है आपको। जब आपको लगेगा कि गैस बिल्कुल बंद करने का टाइम आ गया है उस टाइम पे, तो नारियल के बुरादा से ये थोड़ा टाइट हो जाएगा और उसके बिगड़ने का कोई चांस नहीं रहेगा, आपकी बर्फियाँ बहुत ही अच्छी जमेंगी। ये डाल दिया मैंने narial ka burada। अब अच्छे से इसको चलाते हुए मिक्स कर देंगे। और उसके बाद हम अपनी गैस को बंद कर देंगे। और पेस्ट जब तक अच्छे से ठंडा नहीं हो जाता तब तक कढ़ाई में हम इसे बराबर इसी तरीके से चलाते रहेंगे। जब पेस्ट हमें लगेगा कि हमारा पेस्ट टाइट होने लगा है और ये बर्फ़ी हमारी जम जाएंगी, उसके बाद ही हम उसको थाली में निकालेंगे। ये देखिए, आपको दिख रहा होगा ये थोड़ा सा गाढ़ा होने लगा है। ये देखिए, तो ये ठंडा होने के बाद आपको खुद ही लगेगा कि हाँ अभी हमारी बर्फ़ियाँ जम जाएंगी। तो ये ठंडा हो गया है। तो अब मैं इसमें एक बर्तन में इसको निकाल लेती हूँ, जिसमें कि मैंने पहले से ही घी लगा के रखा हुआ था।
अब इसे अच्छे से एक चम्मच की हेल्प से हम फैला देंगे और इसे चिकना कर लेंगे और उसके बाद उसमें डाल देंगे अपने कटे हुए पिस्ता और बादाम। ये मैंने पिस्ता और बादाम डाल दिए हैं और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। देखिए ठंडा होने के बाद इसको हम इस तरीके से काट लेंगे। ये देखिए कितने अच्छे पीस कटे हैं हमारे। ये अब हमारी बर्फियाँ तैयार हैं। आप सभी भी खा लीजिए। Thank you so much guys. आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी?